आपके फेसबुक पेज या प्रोफाइल में क्या प्रॉब्लम है वो आप कैसे चेक करेंगे, flagged content को कैसे डिलीट करेंगे, आपका फेसबुक पेज या प्रोफाइल मोनेटाइज होगा या नहीं होगा, ये सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आप ये वीडियो शुरू से लेकर एंड तक देखना, जिस तरीके से मैं करूंगा उसी तरीके से आपको करना है और 100% आपका फेसबुक जो है वो मोनेटाइज होगा। शुरू से लेकर एंड तक सब कुछ बताने वाला हूं। काफी लोग मेरे को मैसेज करते हैं कि हमारा पेज प्रोफाइल में कोई कमी तो नहीं है, मोनेटाइज होगा या नहीं होगा, तो वो सब चीजें आप चेक कर लीजिए। यहाँ पर आप देखिए, मैं अपना फेसबुक का एप्लीकेशन ओपन करता हूं और आप यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं, ये वही आईडी है जिसको मैंने पेज में कन्वर्ट किया है। यहाँ पर मैंने इसको प्रोफेशनल मोड में ऑन किया है। ये आपके सामने मैंने कल किया था, फेसबुक प्रोफाइल को प्रोफेशनल मोड में कैसे ऑन करते हैं और पांच मिनट में पांच हजार फॉलोअर्स कैसे पूरे करते हैं, वो मैंने आपको कल वाले वीडियो में बताया था। अब ये एक नया यहाँ पर आईडी है, तो सब चीजें मैं आपको यहाँ पर क्लियर करता हूँ। तो आपको करना क्या है, पहली चीज पहली चीज तो आपको अपने इस प्रोफाइल पर आना है। आने के बाद सी डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। सी डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, परफॉर्मेंस आपको इस तरीके से मिलेगा। यहाँ पर आप देखिए, कल यहाँ पे सब रेड था, जीरो जीरो था, अब ये आपके सामने दिखा रहा है। इसमें हल्का सा आप लोग नीचे आएंगे और जैसे आप लोग यहाँ पर नीचे आएंगे, इसमें आप नीचे यहाँ पे ऑप्शन देखेंगे तो यहाँ पर आपको काफी ऑप्शन मिलते हैं। मोनेटाइज वाला, पे आउट वाला, मोनेटाइजेशन पे आपको पता चलता है कि हम क्या क्या मोनेटाइज कर सकते हैं, क्या क्या हमारा चल रहा है। इसमें चेक करने के लिए आपको प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जो आपको फर्स्ट दिखाई दे रहा है। जैसा प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देखिएगा, इसमें आपको flagged content यहाँ पर शो कर रहा है। तो इस flagged content को कैसे डिलीट करते हैं सबसे पहले ये जानते हैं। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, ये डिलीट करना आपको जरूरी है। तो यहाँ पे आप मैनेज कंटेंट पे क्लिक करेंगे। जैसा आप इसमें क्लिक करेंगे तो हमें जो भी प्रॉब्लम है यहाँ पर वो नीचे यहाँ पर शो होती है और हम यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में हमें क्या प्रॉब्लम है वो हमें यहाँ पर दिखाता है और टेक एक्शन पे क्लिक करेंगे और डिलीट पोस्ट पर क्लिक करेंगे, डिलीट कर देंगे इसको और डिलीट जैसे ही हो जाएगा तो हमारा जो है कंटेंट वो यहाँ से हट जाएगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ, बैक आइए भाई, अब यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ आपके सामने। तो आप देखिए flagged content का जो ऑप्शन आ रहा था वो यहाँ से हट चुका है। अब आप देखेंगे तो यहाँ पर हमारे पेज पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आपका पेज या प्रोफाइल जो है वो इसी तरीके से होना चाहिए। प्रोफाइल हैज नो वॉल्यूशन यहाँ पे लिखा हुआ है और आपका पेज जो है वो इस तरीके से होना चाहिए। अगर flagged content दिखा रहा है तो आप उस कंटेंट को डिलीट कर दीजिए। अब इसमें आते हैं दूसरी चीज आपको बताते हैं। अब आप देखिए, आपको इस जगह पर आना है। इस जगह पर आप लोग आएंगे और फिर आपको यहाँ पे ऊपर आप जो थ्री लाइन देख रहे हैं, आपको इस पर क्लिक करना है। थ्री लाइन पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो इसमें आपको सबसे नीचे आना है और यहाँ पर आपको जो है हेल्प सपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसा आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपको इसमें सपोर्ट इनबॉक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सपोर्ट इनबॉक्स वाले ऑप्शन पे आप जैसे क्लिक करते हैं तो ऊपर आपको इसमें दो ऑप्शन मिलते हैं। पहले तो है रिपोर्ट अबाउट अदर वाला, इस पे आपको क्लिक करना है और आपका इस तरीके से ग्रीन होना चाहिए, नो रिपोर्ट है तो यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और दूसरी चीज आपको your alert वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब देखिएगा, आप समझिएगा यहीं पे, अभी देखिए मैं इसमें आपको एक चीज जो बता रहा था, अभी जो flagged content का जो आपको मैं बता रहा था, कभी-कभी किसी के साथ ऐसा होता है कि आपने कंटेंट डिलीट कर दिया और flagged content का ऑप्शन जो है वो अभी भी आ रहा है, तो ऐसा नहीं होता है कि हैंड टू हैंड वो हट जाए, लगभग दो घंटे भी लग सकते हैं और तीन घंटे भी लग सकते हैं। तो मेरा जो है वो दो घंटे बाद flagged content जो है वो वहां से वो ऑप्शन हटा है, इसलिए मैं ये वीडियो अब आपके सामने बना रहा हूं दो घंटे बाद। तो ऐसा नहीं है कि वो flagged content आपसे हटेगा नहीं, आपने अगर कंटेंट डिलीट कर दिया है तो सौ परसेंट वो आपके प्रोफाइल या पेज जो भी है वो हट जाएगा, तो उसकी टेंशन आपको नहीं लेनी है। अब इसी में जो है जैसे यहाँ पे सपोर्ट इनबॉक्स पर आके चेक करते हैं your alert पर, तो यहाँ पर जो है यहाँ पर आपको दिखाता है ये क्या है। देखिए ये जो प्रोफाइल है, इस प्रोफाइल से और भी ज्यादा पेज बने हुए हैं और उन पेजों पे जो है जितने भी पेजों पे कॉपीराइट म्यूजिक क्लेम आया हुआ है वो यहाँ पर दिखाता है। अगर आपका कोई पेज नहीं है तो आपको वैसे चेक कैसे करना है देखिएगा। जैसे फर्स्ट है, यहाँ पे आप देख रहे हैं कॉपीराइट अपडेट है, जैसे मैंने इस पर क्लिक किया तो यहाँ पे आप देखिएगा तो ये जो पेज का नीचे आप नाम देख रहे हैं ना news तीन सौ साठ नाउ, तो ये इस पेज का है, इसमें आपको टेंशन नहीं लेनी है। अगर यहाँ पर आपका ही प्रोफाइल दिखाई दे रहा है तो सी डिटेल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप जो है इसे कंटिन्यू पे क्लिक करके जो है आप यहाँ से इसको कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे देखिए फिर कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, भाई काफी बार कंटिन्यू करवा रहा है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं नीचे ऑप्शन आता है रिमूव वीडियो, रिमूव पे क्लिक करेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे, ये भी यहाँ से आपका हट जाएगा। तो ये पेज का है, बाकी पेज का तो इसकी आपको टेंशन नहीं लेनी है। अगर आपकी प्रोफाइल या आपका पेज का दिखा रहा है तो इस तरीके से कंटेंट को आप डिलीट कर दीजिए, तो ये भी आपका जो है वो ग्रीन हो जाएगा। ये चीजें आपकी ग्रीन हुई तो सौ परसेंट आपका पेज या प्रोफाइल जो है वो मोनेटाइज हो जाएगा। आपके पेज या प्रोफाइल पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, महंगे ऐड आएंगे, मोनेटाइज जल्दी हो जाएगा, अच्छी अर्निंग करेंगे। तो काफी लोग पूछते हैं कि हमारा पेज पे प्रोफाइल सही है नहीं है, तो यही चीजें चेक करनी पड़ती हैं। तो ये चीज़ आप चेक कर लीजिए और अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। काफ़ी लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज हाय हेलो ही करते हैं, तो मैंने कहा है कि आप एक ही बार में मेरे को पूरा लिख के दे दीजिए, साथ में स्क्रीनशॉट भेज दीजिए। एक दो दिन बाद जो है मैं आपका रिप्लाई हंड्रेड परसेंट दूंगा। जिनकी छोटी प्रॉब्लम है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, उनको मैं रिप्लाई जरूर देता हूँ। तो मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।